हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC CHSL exam का नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आ चुके हैं। नेक्स्ट एनालिसिस वीडियो हमारा ये रहेगा। आज 2 जुलाई 2024 को हम 3rd Shift का एनालिसिस कवर करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्टों का एनालिसिस वीडियो आपको दे दिए हैं। नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट आप जाकर चेकआउट कर लीजिएगा, आपको दोनों वीडियोस व्यवस्थित रूप से मिल जाएंगे। गाइस इस वीडियो के पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम से कनेक्ट हो सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, इससे पहले वाली पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएंगी। और आपका अगर आगे आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें। क्लियर है। आज हमें जो क्वेश्चंस भेजे हैं दीपेंद्र जोशी जी जो कि नागपुर से हैं और विश्वास कौशिक जी जो कि अम्बाला से हैं, तो इन दोनों ने काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चंस बताए, यहाँ तक कि उन्होंने एग्जैक्ट क्वेश्चंस बता दिए हैं। और गाइज आप अगर चाहते हैं कि आपको डेली बेसिस पर सटीकता के साथ में जो एनालिसिस है पूरे के पूरे 25 क्वेश्चंस के साथ में हम देते रहें, तो आपको भी कुछ काम करना होगा, आपको थोड़ी सी हेल्प करनी होगी। जब भी आपका एग्जाम हो आपको क्वेश्चन सेंड करने होंगे, अदरवाइज एनालिसिस वीडियोस आपको नहीं मिल पाएंगे। तो आप सभी से बार बार हम यही बात करते हैं कि आप जब भी एग्जाम हो आपका एटलीस्ट क्वेश्चंस तो आप सेंड कर दें ताकि हम आपको एनालिसिस सटीकता के साथ दे पाएँ। क्लियर है। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इस्लामी कैलेंडर के अनुसार मुहर्रम कब मनाया जाता है? तो ये मुहर्रम जो है ये इस्लामी चंद्र कैलेंडर का पहला महीना होता है। क्लियर है। तो मुहर्रम इस्लामी चंद्र कैलेंडर का पहला महीना है और इसे इस्लाम में चार पवित्र महीनों में से एक माना जाता है। ये जो है शिया मुसलमानों के लिए शोक का महीना भी है, क्योंकि वे मुहर्रम के दसवें दिन पैगंबर मोहम्मद के पोते इमाम हुसैन की शहादत को याद करते हैं। शव्वाल इस्लामी चंद्र कैलेंडर का दसवां महीना है और ये महत्वपूर्ण है क्योंकि यह रमज़ान के पवित्र महीने के अंत का प्रतीक है, जिसके दौरान मुसलमान उपवास रखते हैं और प्रार्थना करते हैं। सफ़र इस्लामी चंद्र कैलेंडर का दूसरा महीना है और इस दौरान होने वाली ऐतिहासिक घटनाओं के कारण कुछ मुसलमानों द्वारा इसे एक अशुभ महीना माना जाता है। तो ये जो महीने हैं इनको आप याद रखिएगा, यहीं से क्वेश्चन आपका बना है। इससे पहले भी कल क्वेश्चन बना था, आज वापस से यहाँ से क्वेश्चन बना है। अगला क्वेश्चन है एनएनपी, इसका फॉर्मूला आपसे पूछा है क्या होता है। एनएनपी बराबर जीडीपी प्लस विदेश से आई माइनस मूल्यह्रास, या कुछ इस तरीके से भी देखिए शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी है ना, तो एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस मूल्यह्रास, इस तरह से आप कह सकते हैं। एनएनपी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी सकल राष्ट्रीय उत्पाद के बराबर है और माइनस मूल्यह्रास ये होता है। यह सकल राष्ट्रीय उत्पाद के रूप में संदर्भित होता है, अर्थात किसी निश्चित समय अवधि के दौरान किसी देश या अन्य राजनीति के उत्पादन के कारकों द्वारा उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल बाजार मूल्य और मूल्यह्रास का अंतर है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत और रूस के बीच में 2021 में कौन सा युद्ध अभ्यास हुआ था? या फिर क्वेश्चन इस तरह से बनेगा कि इंद्र जो युद्ध अभ्यास है ये भारत और किस देश के बीच होने वाला सैन्य अभ्यास है? तो इंद्र अभ्यास 2021 ये हुआ था भारत और रूस के साथ में। तो भारत और रूस दोनों के बीच में ये अभ्यास होता है इंद्र अभ्यास। क्लियर है? तो 2021 का पूछा था, ये आपको याद रखना है। रूस और भारत ने मिलकर बड़े पैमाने पर होने वाले सैन्य अभ्यास इंद्र 2021 की मेजबानी की। सैन्य अभ्यास रूस है ना, सैन्य अभ्यास इसका नाम इंद्र है। रूसी सेना और भारतीय सेना के बीच का एक संयुक्त अभ्यास है यह। इस अभ्यास में लगभग दस हजार सैनिक शामिल थे और यह दोनों देशों के लिए एक भव्य आयोजन था। इंद्र भारत और रूस के बीच एक सैन्य अभ्यास है। वरुण जो है ये भारत और फ्रांस के बीच में एक सैन्य अभ्यास है। साल 2021 में भारत और रूस के बीच में बारहवां संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2021 हुआ था। यह अभ्यास 1 से 13 अगस्त 2021 तक रूस के दक्षिणी वोल्गोग्राड है ना, तो वोल्गोग्राउंड या ग्रॉड क्षेत्र में आयोजित किया गया था। इस अभ्यास में दोनों देशों के लगभग 250 सैन्यकर्मी शामिल थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के सभी लोगों में समरसता और भाईचारे की भावना का निर्माण करना किस अनुच्छेद या किस भाग में है? ये आपका मौलिक कर्तव्य है। क्लियर है? तो भाग चार में मौजूद अनुच्छेद इक्यावन का में देखने को मिलता है। भारतीय संविधान के भाग चार में मौजूद अनुच्छेद इक्यावन का के तहत नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सूचीबद्ध किया गया है। ये कर्तव्य नागरिकों को समाज में भाग लेने और कानूनी परिणामों से बचने में मदद करते हैं। इन कर्तव्यों में शामिल कौन कौन से हैं? देखिए, भारत के नागरिकों का मौलिक कर्तव्य कुछ इस प्रकार है, जैसे कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन किया गया 1976 में। इसके द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया और इसे रूस से लिया गया। इसे भाग चार का में अनुच्छेद इक्यावन का के तहत रखा गया। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश ने साइबा का निर्माण किया था, ये कहाँ पर स्थित है? अब यहाँ पर ये जो साइबा वर्ड है इसकी जगह थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, क्या आपको एग्जैक्ट शिवा करके साइबा शिव शिवा, यहाँ पर इस तरह से कोई सा वर्ड हो सकता है जो एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। अगर आपको पता है कि क्या एग्जैक्ट था तो आप जरूर से बताने की कोशिश करें कमेंट बॉक्स में। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है हमारा, लुसाई पहाड़ियों को यह भी कहा जाता है, तो मिजो हिल्स इनको कहा जाता है। लुसाई पहाड़ियों को मिजो हिल्स कहा जाता है। लुसाई पहाड़ियों को मिजो पहाड़ियां के नाम से जाना जाता है। लुसाई जो शब्द है इसका इस्तेमाल ब्रिटिश औपनिवेशिक प्रशासकों द्वारा उन लोगों के लिए किया था जिन्हें अब भारत में मिजो और म्यांमार के बीच में चीन के नाम से जाना जाता है। इसलिए लुसाई हिल्स का मतलब उन पर्वत श्रृंखलाओं से जहां ये लोग रहते हैं। मिजो हिल्स पूर्वोत्तर भारत में बड़ी पटकाई पर्वतमाला का हिस्सा है और मुख्य रूप से भारतीय राज्य मिजोरम और आंशिक रूप से त्रिपुरा में यह स्थित है। वे पड़ोसी बांग्लादेश और म्यांमार तक भी फैले हुए हैं। पहाड़ियों की जो औसत ऊंचाई है करीबन 900 मीटर, लेकिन फावंगपुई नीला पर्वत पर ये जो है इक्कीस सौ सत्तावन मीटर तक बढ़ जाती है, जो सबसे ऊंची चोटी है।
अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का संबंध किससे है? अनाज की फसल के उत्पादन से रिलेटेड है हरित क्रांति, ग्रीन रिवोल्यूशन। हरित क्रांति का तात्पर्य अधिक उपज किस्म यानी कि एच वाई वी के बीजों, विशेषकर गेहूं और चावल के उपयोग के परिणाम स्वरूप खाद्यान्न के उत्पादन में भारी वृद्धि से है। इन बीजों के उपयोग के लिए सही मात्रा में उर्वरक और कीटनाशक के उपयोग के साथ साथ जल की नियमित आपूर्ति की आवश्यकता होती है। स्वतंत्रता के समय देश की लगभग पचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी। पुरानी तकनीक के उपयोग और किसानों के विशाल बहुमत के लिए आवश्यक अवसंरचना के अभाव के कारण कृषि क्षेत्र में उत्पादकता बहुत कम थी। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ छप्पन में ब्रिटिश ने कौन सा एक्ट पास किया था? तो भारत सरकार अधिनियम था अठारह सौ अट्ठावन। अठारह सौ छप्पन में ब्रिटिश ने ये एक्ट पास किया था, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। तो साल अठारह सौ छप्पन में ब्रिटिश संसद ने दो अहम जो है अधिनियम पारित किए थे। यहाँ पर छप्पन की बात की जा रही है, तो यहाँ पर ये अट्ठावन है, तो यहाँ पर आपको इसको कट करना है। क्लियर है। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट था अठारह सौ छप्पन और विधवा हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम था अठारह सौ छप्पन। इन दोनों में से एक आपको दे रखा होगा, इन दोनों में से एक आपको दे रखा होगा, तो आप जरूर से देख लीजिएगा क्या था आपका। अगस्त अठारह सौ अट्ठावन में भारत सरकार अधिनियम पारित किया गया। ब्रिटिश संसद ने एक अधिनियम पारित किया जिसने कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया और भारत में ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित कर दिया गया। ये हुआ था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारण। क्लियर है। और इसने देश में, देश के प्रशासन में किसी भी लोकप्रिय भागीदारी के बिना भारत पर पूर्ण शाही नियंत्रण प्रदान किया, यानी कि ब्रिटिश जो नियंत्रण था ये प्रदान किया। भारत के शासन के लिए सभी अधिकार परिषद के गवर्नर जनरल में निहित थे, जो राज्य सचिव के लिए जिम्मेदार थे। अगला क्वेश्चन है, लोक नृत्य से एग्जैक्ट नहीं मिल पाया, क्या पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नेटिक फील्ड से चुंबकीय क्षेत्र से बना था। चुंबकीय क्षेत्र चुंबक के क्षेत्र यानी कि चुंबकीय क्षेत्र चुंबक का द्वारा निर्मित एक क्षेत्र होता है। चुंबकीय जो क्षेत्र होता है चुंबक द्वारा निर्मित एक क्षेत्र है। चुंबकीय क्षेत्र की रेखाएं ध्रुव के पास भीड़ होती हैं, जहां चुंबकीय क्षेत्र मजबूत होता है और चुंबक के मध्य के निकट दूर और चुंबक से दूर होता है, जहां चुंबकीय क्षेत्र कमजोर होता है। दोनों ध्रुवों पर चुंबकीय जो क्षेत्र है सबसे मजबूत होता है। इसके अलावा आर्टिकल से भी क्वेश्चन आपका बना है। तो गाइज यहाँ पर ये क्वेश्चन हमें मिले थे और ये जो क्वेश्चंस मिले ये हमने आपको बता दिए जितने भी पता चले हमें। और आपसे यही हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं बार बार कि आपका एग्जाम जब भी हो, किसी भी दिन किसी भी शिफ्ट में, आप हमने जो नंबर आपको बताए नंबर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, seven triple nine zero eight seven double eight five, ये नंबर नोट डाउन करके रखिएगा। इन नंबर पर आपका एग्जाम जब भी हो व्हाट्सअप करिएगा क्वेश्चंस, ताकि हम आपको सटीक क्वेश्चंस दे पाए। पूरे के पूरे 25 क्वेश्चन हम बताने की कोशिश करते हैं, बट हमारे पास में क्वेश्चंस आप लोग भेजेंगे तभी हम आपको पूरा बता पाएंगे। तो आप सभी जब भी एग्जाम हो जरूर से क्वेश्चन सेंड करिएगा और विशेष करके पहला आपका काम यही होना चाहिए एग्जाम से निकलने के बाद में, ताकि हम आपको सटीकता के साथ में एनालिसिस दे पाएँ।
इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगी, एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है, जाकर इनको ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में, ताकि हमें सपोर्ट करने में मोटिवेशन मिले, आपके लिए और अच्छे से अच्छी वीडियोस लाने की कोशिश करते रहें। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।